अंजू को पाकिस्तान में मिल रहे हैं गिफ्ट, लगातार देने वालों की लाइन लगी हुई है, तो फिर भारत कैसे पीछे रहेगा? भारत ने भी, भी सीमा और सचिन को नौकरी का ऑफर किया है। सीमा अब नहीं जाएगी पाकिस्तान, उसे मिला है नौकरी का ऑफर और अच्छा पैकेज है। हम इस बारे में बता रहे हैं दोस्तों। और यह पैकेज न केवल सीमा को है बल्कि उसके चहेते, उसके प्रेमी और उसके पति सचिन को भी ऑफर दिया गया है। और यह है पैकेज छः छः लाख रुपए का। आओ और तुम दोनों को हम नौकरी दे देंगे, छः छः लाख रुपए साल के रहेंगे, यानी यदि देखा जाए तो पचास पचास हजार रुपए महीने की नौकरी सीमा और सचिन को। फिलहाल जो पत्र प्राप्त हुआ है पंजीकृत डाक से, उसे आ, पुलिस ने खोलने पहले नहीं दिया। इसके पहले हम बताते हैं कि जांच में सीमा के जासूसी का कोई सुराग पुलिस को नहीं मिल पाया। यह जांच नोएडा पुलिस ने किया, उसके बाद एटीएस ने किया, लेकिन कुछ भी नहीं मिल पाया। थक हार गए। जांच की सुई उस पॉइंट पर नहीं पहुंच पाई जिससे कि सीमा को पाकिस्तान का गुप्तचर और जासूस माना जाए। यह माना जाए कि पाकिस्तान द्वारा भेजी गई यह जासूस है, इन, इसके आ, इसकी मंशा भारत के प्रति खराब है, ऐसा कुछ नहीं मिला। सीमा की भावनाएं कहीं से गलत नहीं पाई गई और वह किसी षड्यंत्र के तहत भारत आई है, ऐसा भी आ, हमारे प्रदेश की पुलिस को नहीं मिल पाया। नोएडा पुलिस या फिर उत्तर प्रदेश का एटीएस, इसने पूछताछ करके अपने कर्तव्य की इतिश्री कर लिया। पाकिस्तान के कराची से सचिन के प्यार में नेपाल के रास्ते भारत आई सीमा। सचिन व उसके परिवार के सामने सबसे बड़ा आर्थिक संकट पैदा हो गया है। सचिन के माता-पिता, सीमा के चार बच्चों के भोजन और उनके परवरिश का कैसे होगी इस इनकी परवरिश, कैसे होगा दो जून का रोटी का प्रबंध, इसका संकट पैदा हो गया है। सीमा पर झूठ बोलने, व्हाट्सएप के मैसेज डिलीट करने, कई स्थानों से सिम लेने, फर्जी नाम पते पर होटल बुक करने एवं अवैधानिक रूप से भारत में आने, रहने और गतिविधियों को संचालित करने का जो आरोप है, उससे कभी भी यह दोनों जेल जा सकते हैं। कुछ लोग जेल चले भी गए जो फर्जी पासपोर्ट के कुछ ऐसे किए थे जिन लोगों ने अभिलेख बनाया था। इनकी दीवानगी को देख करके पुलिस भी बैक फुट पर हो गई है और यदि सच में जब जब कड़ाई किया पुलिस ने तो सीमा रोती रही और यह कहती रही, हम किसी भी तरह भारत छोड़ करके नहीं जाएंगे, यदि हम भारत छोड़ करके जाएंगे तो पाकिस्तान में हमारी हत्या कर दी जाएगी, हमारे फ़ोटो और वीडियो वायरल कर दिए गए हैं, हमारी जान नहीं बचेगी, हम यहीं तड़प तड़प करके मर जाएंगे, लेकिन हम पाकिस्तान नहीं जाएंगे। इस बीच सचिन के ग्रेटर नोएडा वाले घर पर एक पंजीकृत पत्र प्राप्त हुआ जो गुजरात से भेजा गया है। सुरक्षा के कारणों को देखते हुए पुलिस ने उस पत्र को खोलने से मना कर दिया कि कोई धमकी दी गई होगी, कुछ और भी होगा, पहले इसकी जांच कर लिया जाए और उस सुरक्षा तंत्र से यह पत्र गुजर करके आए तभी हम इसको खोलेंगे। उच्चाधिकारियों से पुलिस ने संपर्क किया और उच्चाधिकारियों की उपस्थिति में उस पत्र को खेला, खोला गया, जिसमें गुजरात के किसी उद्योगपति ने सीमा और सचिन को अपने फर्म में नौकरी ज्वाइन करने का ऑफर दिया है। कहा गया है, हम तुम्हें नौकरी दे रहे हैं, भूखों नहीं मरने देंगे, आओ और यहाँ ज्वाइन कर लो, जब भी चाहो आ जाओ, हम छः छः लाख के पैकेज पर तुम्हें ज्वाइन कराएंगे और एक को नहीं दोनों को नौकरी देंगे, यानी दोनों का पैसा अगर मिला दिया जाए तो यह एक साल का बारह लाख रुपए होगा, अर्थात पचास हजार रुपये प्रति महीने की सैलरी का ऑफर आ गया है सीमा और सचिन को। महीनों से पुलिस की जांच, सोशल मीडिया का घेरा और लोगों का आना जाना, सेल्फी लेना, विविध प्रकार के प्रश्न करना, उनके निजी जीवन में खलल पैदा करना, इसलिए वह महीनों से सो नहीं पाए हैं। सचिन के पिता नेत्रपाल मंडी में मजदूरी करते हैं और उनकी मजदूरी भी छूट गई है। यदि देखा जाए तो सचिन और सीमा, इसके चार बच्चे, सचिन के माता-पिता को लेकर कुल आठ लोगों का यह परिवार आर्थिक तंगी से जूझ रहा है, भोजन का संकट पैदा हो गया है। इस ऑफर को वह दोनों स्वीकार करते हैं तो उन्हें नोएडा छोड़ करके सीधे-सीधे गुजरात में जाना पड़ेगा और उनका अगला निवास होगा, अगला पता होगा, अस्थायी पता गुजरात, जहां दोनों जाकर के नौकरी करेंगे। अब यह पत्र सत्य है, सत्य है और सच में गुजरात के किसी कंपनी और किसी उद्योगपति ने भेजा है, तो मुझे उम्मीद है कि जिस तरह से अभाव का दंश दोनों झेल रहे हैं नोएडा में और दोनों अब आज ही जा गए हैं, दोनों परेशान हो गए हैं मीडिया से और इससे, तो पुलिस के, चूँकि पुलिस का घेरा अभी भी है, पुलिस अभी भी इनके तमाम गतिविधियों पर अपनी नज़र गड़ाए हुए है, अभी भी जांच से इनका पीछा नहीं छूटा है। जैसा कि मैंने बताया, कभी भी यह जेल जा सकते हैं, उसको पाकिस्तान भेजा जा सकता है, जो भी हो यह पुलिस का अंदरूनी मामला है। लेकिन अगर पुलिस की अनुमति हुई और प्रदेश शासन की सहमति बनी तो यह दोनों गुजरात के उस पते पर जाएंगे और जाकर के काम करेंगे। हालांकि दोनों पढ़े लिखे नहीं हैं, लेकिन पढ़ाई लिखाई का यहाँ बहुत ज़्यादा मतलब नहीं है। वह अंग्रेजी भी बोल लेती है, हिंदी भी बोल रही है और उसे उर्दू थोड़ा बहुत आता ही होगा, उर्दू का भले ही यहाँ मतलब ना हो, लेकिन काम तो मिल ही सकता है।
तो देखना यह है कि दोनों गुजरात जाते हैं, उत्तर प्रदेश की सरकार और यहाँ का पुलिस विभाग उन्हें जाने की अनुमति और सहमति देते हैं। उस पत्र की इंक्वायरी होगी, वहाँ से पता होगा और यदि यह सच है तो दोनों को रोजगार का अवसर मिलेगा। यदि यदि सीमा अभी तक दोषी नहीं पाई गई और पुलिस क्लीन चिट देती है तो कमाने खाने का तो उन्हें प्रबंध करना ही पड़ेगा। भूखों मरते हैं तो भारत के संविधान के अनुच्छेद आर्टिकल 21 का घोर हनन होगा, क्योंकि आर्टिकल 21 कहता है देश में रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति को गरिमा के साथ जीने का अधिकार प्राप्त है, जिसमें राइट टू फूड है, राइट टू एजुकेशन है, राइट टू मेडिसिन है, यह सारे मौलिक अधिकार के तहत यह सब चीज़ें आती हैं। तो दोस्तों, मैं हूं ब्रजभूषण दुबे। आज सीमा और सचिन पर बस इतना ही। आशा करता हूं यह वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा। आपके कमेंट विनम्र भाव से सादर आमंत्रित किए जाते हैं।